जाती समिकड़ मना करके भादप्रा की लोग अपने ही लोगों को जो है नीचे दिखा रहे हैं ये गिरा रहे हैं चारिस वर्तों का संघर्थ बेकार चला गए साथ साथ यही जान लीजिए कि उन्होंने ब्राम्हण को कभी भी पसंद नहीं किया मुख्यमंति जी का और मानी प्रदेश अध्याज जी का ना अना एक तरस हम लोगों को काफी दर्द देता है नमस्कार आप देख रहे हैं लोकसेवा नियूज मैं हूँ आपके साथ रजित्र पाठी बीजेपी के एक बड़े नेता हुआ करते थे उपेंदर दसुपल गोरख पुर्शेत्र के लोगसभा उपचुनाओ भी लड़े लेकिन ऐसा माना जाता है कि पार्टी के कुछ लोगों ने उनका साथ नहीं दिया और वो चुनाओ हार गया खर 2020 में उनका निधन हो गया वो पार्टी के प्रदेश उपाध्यक्ष थे बड़ा दाई तो होता है बड़ा पद होता है बीजेपी में प्रदेश उपाध्यक्ष होना वो भी उस समय जब बीजेपी बड़े जुगार से पद मिलता है लेकिन ऐसा माना जाता है कि उनके न मुख्यमंत्री प्रदेश अद्यक्ष और अन्य बड़े नेताओं से रोष्ट है नाराज है उसकी सबसे बड़ी वजह ये बताई जाती है क्योंकि जब उनका निधन हुआ चलिए उस दौरान अगर लागडाउन था उसके बाद मुख्यमंत्री योगी आदितनात का कारिक अधिक्रम कई बार बना गोरखपुर का आते हैं बराबर आते हैं लेकिन कभी वह सरयां तिवारी में नहीं आते यह जो आप घर देख रहे हैं यह उपेंद्रदत्सुक्लजी का घर है अब आप सोच सकते हैं कि जब राजनीत में लोग आते हैं तो पैसा कमा करके ग्राम प पाद्यक्षा है उसके प्रदेश अध्यक्ष यानि स्वतंत्र देव सिंग भी कभी वह उनके निधन पर आये नहीं हाँ ट्वीटर पर उन्होंने समवेदनाय जरूर दी थी हो सकता था चलिए उस दिन आप ना आए उसके बाद भी मतलब कर्म में आ सकते हैं भोज में आ सक सुकल की जगह अगर वो सिंग होता तो साध मुख्यमंत्र योगिया इतना था जाते अब अपना नाम बताईएगा और क्या नाराजगी है आप लोगों की हमारा नाम आनंद कुमार तृपाठी है और ब्राम्भर नेता के रूप में हम लोगों के बड़े चहीते रहे उपि परिवार से उनका संबंध रहा सभी लोग उनको पुत्रवत भाई की तरह से अपने अभिभावक के रूप में हर तरीके से उनको अपना मानते थे जो किसी का भी कोई भी सुख दुख कुछ भी होता था वह हमेशा पहुंचा करते थे जब कौडी रामविधान सभा से जीतने का उनका आउसर आया जब यह हुआ कि मतलब उपिंद्र दशुकला जी इस सुनाव को जीत सकते हैं ऐसी सिति में उनको टिकट न दे करके और जातिबाद का एक अपना रूप ले करके अलग रूप ले करके और दूसरे को टिकट दिया गया उनके साथ उस समय भी अन्या हुआ गोरखपूर के सदर में जब उनको किकट दिया गया 2019 का उस समय भी पूर्ण रूप से अगर बरतमान सरकार जो हमारे मुख्यमंत्री योगी याजित नाजी हैं अगर वो चाहे होते तो चुनाव जीत गये होते लेकिन उन्होंने थोड़ा भी प्रयास नहीं किया और अपने लोगों को बिल्कुल रोके रखा कि मतलब ये एक ब्रामौर नेता है अगर ये कहीं किसी भी रूप में अगर ये सहर का अगर ये सांसत बन गया इसके हाथ में प्रत्म नशित नित्यों सहर काया गया तो हम इहां से बिल्कुल बिलुप्ट हो जाएंगे क्योंकि ओ पिंदर्ध शुकला ब्रामौर संदाय के ब्रामहर परिवार के एक सबसे होनहार और सबसे दिलेर नेता थे, वो अपनी बात कहीं भी बेवाक रखते थे, अज़ा ये बताईए जब निधन उनका हुआ, अब तो मेरे ख्याल से तीन साड़े तीन महिने से जादे का वक्त हो चुका है, मुख्यमंत्र योगी आदितनात कई बार शेत्र में आये, यहां नहीं आये, उसके पीछे की आप क्या वजह मानते हैं, बिलकुल यही है, गोरखपुर में और भी सारी मौत हुई है, उपिंदर्द सुकला जी के बाद बहुत सारी मौत हुई है, जिसमें उन्होंने सिर्कत किया है, वहां पहुंचे है, उस के साथ भी तो होना चाहिए, बस यही किये, न पसंद करना, यह तो यहीं दृष्टी में आता है, बिलकुल जाती आता है, हम ठाकुर है, वह ब्रामहर है, बस यहीं स्वरूप है इसका, साफ साफ यहीं जान लीजिए, कि उन्होंने ब्रामहर को कभी भी पसंद नहीं किया, अच्छा, इसी वज़े से जो है, अपने एक ऐसे भी जो नेता थे, उनके साथ, उन्होंने काफी लंबा समय दिया, उपेंदर सुकला जो है, पिछले 30-35 सालों से जादे वक तक उन्होंने भाजपा की सेवा की, और मुख्यमंत्री योगिया अधितनाथ तो भी 25 साल का उन अधिने बड़े नेता रहे प्रदेश के, उनके जो है निधन के बाद किसी बड़े नेता का ना आना, क्या मानते हैं इसके पीछे वज़े, तेखिए अधन उपेंजी हम लोगों के लिए मार्ग दर्सक थे, जननायक थे और पुरुवांचल के बड़े कद्दावन नेता और उनका असमाइक चले जाना, हम लोगों को हमेशा दुख देता है, और आज भी दुख है हम लोगों को, जहां तक हम लोग आकलन कर रहे हैं कि माननी मुख्यमंती जी को और माननी प्रदेश सद्धर जी को, तो कम से कम उनके परिवार से आकर मिलना चाहिए था, ढानत रोस है, या आम जनता हो, या गाउं के लोग हो या कोई भी हो, सभी संगठन के जितने भी छोटे बड़े पदा अदिकारी थे, नेता जी सबको बड़ा सनेह करते थे, और सब लोग नेता जी को बड़ा सनेह देते थे, पर मुख्यमंती जी का और मानी प्रदेश सद्धर मुख्यमंती जी का ना आना एक तरह से हम लोगों को काफी दर्द देता है, मुख्यमंती जी अगर चाहते तो मानी जिला अधिकारी महोदय को आस्वासित करके भुलवा सकते थे, उनके परिवार से मिल सकते थे, कोरुना काल चला है, नहीं आये सरयातिवारी में, तो कम से क उनके परिवार को मंदिर में ही बुला के कम कई बार आना हुआ गोरकपुर में, उनके परिवार से उनको मिलना चाहिए था, पर उन्होंने ऐसा नहीं किया, इसका दर्द हर एक कार्यकरता को है, और 40 साल के संघर्सों के बाद, उनके परिवार को जो मिला है, आप सब देख रहे हैं कि एक ग्राम प्रदानी का चुनाआ होता है तो पृधान होने के बार लोग क्या क्या करते हैं और उनका मकान आप दाए उनका गा shortest है तो लगता है आपको की मतलब उपेंदर सुकला जी की जो है जी मुख्यमंतरी ने उपेक्षा की है अगर उपेक्षा की है तो क्यों की है अब इसके बारे में तो मैं नहीं कुछ कहूंगा ये संगठन की बात है अमानी मुख्यमंतरी जी की बात है पर प्रदेश अध्यत जी क कई अनिको दायत उन्होंने निर्भन किया है और 400 साल का या संघर्ष जो है को देखते हुए सरकार को इनके बारे में कुछ सोचना चाहिए संगठन को कुछ न कुछ सोचना चाहिए और मैं आप लोगों के माध्यम से माननी प्रदेस अध्यजी माननी मुख्यमंति जी माननी प्रदानमंति जी से अनुरोध करता हूं कि कुछ न कुछ उनके परिवार के बारे में सोचा जाए बीजेपी अक्सर अपने दावा करती है कि वो अपने कार करता हूं अपने नेताओं का बड़ा सम्मान करती है लेकिन हकीकत आपके सामने है और गोरखफुर के लोगों का दर्द उस वक्त और ज्यादा बढ़ गया कि एक बरसाती नेता कुछ ही समय पहले जैपरकास निसाद हम लोग भी थोड़ा पत्रकारता में हैं लेकिन बरसाती सब्द इस्तमाल हम कर सकते हैं बरसाती सब्द इसलिए कि मौसम देख करके कुछ ऐसे मेड़क होते हैं तालाब तो जैपरकास निसाद को तो पद मिल जाता है कुछ ही समय पहले वो पार्टी में आते हैं और एक ब्यक्ति जिसने पार्टी के लिए 35-40 साल दिये उनका निधन होता है और मुख्यमंत्री प्रदेश अद्द्यक्ष कोई उनको नहीं पूछता है मैं उन्षणाम त्रिपाडी ग्रामसभा सर्यास बोलना हूँ और उपन्दर सुगला के बहुत निकट रहने वाले घर के बगल के हैं और भाजबा की लोगों ने उनका जो इस तरीके से उपहास किया है हम ग्रामवासी बहुत दुखी है जो ब्यक्ति दो दिन पहले किया उस परिवार को पूछने वाला कोई नहीं है इस तरीके से जाती समयकड़ मना करके भाजबा के लोग अपने ही लोगों को जो है नीचे दिखा रहे हैं चारिस वर्तों का संघर्स बेकार चला गया इतना बड़ा आदमी इतना बड़ा कद्दावर आदमी जो परदेश का पता दिकारी राष्टी अस्तर से कोई याद भी नहीं आया है यह लिए हम ग्रामवाती बहुत दुखी है और अनात हो गए है उपेंदर सुल्दा के न रहने से हम लोग बड़ी छाती होई हमारे गाओं का विकास औरुद हो गया अब इससे जादे हम कुछ नहीं कह हैं आप अपना परिचे दीजिएगा और बताईएगा कि उपेंदर सुल्दा जी की जो उपेक्षा हो रही है भाजपा द्वारा सरकार द्वारा प्रदेश सरकार द्वारा वह सारी चीज़ें उस पर क्या कहना है आपका इधर ही आजाईए क्योंकि घर भी उनका आतार है लोगों को दिखना चाहिए भाई कि राजनीती में बहुत से ऐसे भी नेता होते हैं जो पद पाने के बाद भी धन नहीं बनाते हैं प्रदान मंत्री जी हमारे एक योजना शुरूबात की है जन धन तो जन से लोग धन बनाते हैं नेता पहले जन बनाता है फिर धन बनाता ह तो उसी लिए उन्हों सोच के प्रदान मंत्री जंधन योजना शुरू कर दिये थे आप बताइए कि उपेंदर शुकला जी की उपेक्षा से आप लोग कितने नाराज हैं देखें उपेक्षा सब्द काना ठीक नहीं है और सबकी अपनी अपनी भावनाएं होती हैं लोग उसी परिपेक्ष में अपनी अपनी भावनाओं को व्यक्ट करते हैं उपेंजी संगर्ष के परियाय थे और भारती जन्ता पार्टी संगठन को खड़ा करने में उन्होंने दिन राट जब भारती जन्ता पार्टी को खोजने से कादे करता नहीं मिलते थे तब उपेंजी डाक्टर रमापती राम ट्रिपाथी श्री स्वर्गी उंकार नाथ ट्रिपाथी के साथ तब गोरगपूर और महराज गंज एक ही जिले में था और गोरगपूर जिला कालाटा था गोरगपूर में संगठन को खड़ा करने का काम किया और सबसे पहले एक खजनी विधान सभा में आता है उन्नीस तो नवास्त्री में स्वर्गी मिठाईलाल सास्त्री को रिक्षा पर बैठ करके प्रचार करके मिठाईलाल सास्त्री के पास भी कुछ नहीं था वो साइकिल से चलते थे पैडल चल करके उन्नीस तो निवास्ती में पुर्वांचल में भार्टी जन्चा पार्टी का पहला विधायक इन लोगों ने मेहनत करके दिया था संगठन ने उपेंजी के संगर्ष को देखते हुए उनके कामों को देखते हुए जिला देक्ष बनाया करेंवी हाऊ इनीस तो चैनल में क호 दि राम विधान समा में प्रत्री में प्रत्री का प्रत्नाया था फिर अ हुए फिर है थे अधो जैgga कर दो नाय गया गोरकुघन तो बने चैकार प्रत्रेशं पार्दर बनाय गया यह सारी बाते जो आप कह रहे हैं वो ठीक हैं मेहनत किया तो बने उतना समय देने के बाद अगर प्रदेश उपादक्ष तक पहुंचे तो संगठन का तो मुझे नहीं लगता बहुत बड़ा योगदान रहा है लेकिन एक ब्रत जिसने इतना लंबा समय दिया उसका निधन हो हो सकती है लेकिन आप भी जानते हैं कोरोना काल है और इसमें बात्री जंटा पार्ची की प्रदेश में सरकार है तो यह भी संभाव है कि लोगों में संदेश देने के लिए मान्नी मुख्यमंत्री जी या प्रदेश सद्याग जी हाना कि प्रदेश सद्याग जी को अपेक्षा लोग कर रहे थे कि पहले दिन ही उनको आना चाहिए था उनकी कमेटी के वो एक जुम्मेदार पडारिकारी थे लेकिन उसके बाद भी बहुत तरह की चीज़ें हो रही है कारिकरम हो रहा है मंदिर में भी गोरखनास मंदिर में तमाम तरह कारिकरम हो रहा है नाम बताईएगा और क्या लगता है कि मतलब आपके गाउं के इतने बड़े नेता थे पद पे भी थे ऐसा नहीं था कि बितर रखात कि में उनके साथ किया है जब भी टिकट जितने वाले मुझार थे उसमें उनका टिकट कार दिया गया एक बार गवरी देव टिकट दिया गया फिर उस चपनाव में सीतल पांडे जी को लड़ा जी महराज जब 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 उनको जितने मोका था तो उनके सा भी टिकट कर दिये उनके साथ भी तरखात का पार्टी में किया है यहां ब्रामाडवाद ठाकुरबाद चला है गुरख बुर्जली में पूरा अगर योगी अगर उपेंदर सुकला के जगे उपेंदर से सिंह होते हैं निश्चित उनको पदमिला होता जरूर योगी जिया होत का रहे हैं सीधी सी बात है उपेंदर सुकला के जगे उपेंदर सिंह होते तो वो जो है मुख्यमंत्री जी आय होते उनके परिवार से मिलते और संभव कुछ मदद करने की भी कोसिस करते